हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे बात करूँगी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है पेट से रिलेटेड। देखिए, आज के टाइम में अगर हम बात करें कि हमारे घर में या हमारी फैमिली में, हमारे आसपास हम देखते हैं पेट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है। अगर हम बात करें एसिड डाइजेशन सिस्टम नहीं सही है, अगर कब्ज है, लीवर में प्रॉब्लम है, किसी का पेट ज़्यादा फ्रेश हो रहा है, यानी ओवरऑल हम कहें पेट से रिलेटेड, डाइजेशन सिस्टम से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा क्वायरीज हमारे पास आती हैं, है ना। ये प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं आज के टाइम में, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, कोई भी प्रॉब्लम है, अगर हम कह दें कि कुछ एक चीज़ से उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं होने वाला, हमें हमारा पूरा लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ेगा। लाइफस्टाइल भी हम कह सकते हैं 360 डिग्री में हमें हमारा चेंज करना पड़ेगा। अगर आप ये सब जो कुछ मैं आपको पाँच छः पॉइंट बताने वाली हूँ, अगर कोई भी पर्सन जिसे पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, अगर इन चीज़ों को फॉलो करेगा, हंड्रेड वन परसेंट उसकी जो पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। आइए हम बात करेंगे। फर्स्ट नंबर पर हम बात करेंगे कि आप अपनी गट की, लिसन your gut, यानी आप अपनी गट की सुनिए कि क्या होता है कि जब आपको भूख लगती है आप उस टाइम खाइए, जब आपको भूख नहीं है वैसे तब मत खाइए। कई बार ऐसा होता है ना, पेट भरा होता है तब भी हमारा मन करता है हम खा लेते हैं, नहीं तो इसलिए जब आपको भूख लगती है तब भी खाइए। ये तो इसलिए आपने हमेशा जब भी खाना खाना है अपनी गट की सुननी है, है ना। तो ओवर टाइम ईटिंग मत कीजिए, है ना। तो एक पर्टिकुलर गैप, जब कुछ भी हम खा रहे हैं आराम से हमारे दो घंटे टाइम हो जाता है ना, क्योंकि दो घंटे लगते हैं किसी चीज़ को डाइजेस्ट करने के लिए। तो इसलिए जब भी आपने अपना खाना, आपको भूख लगती है, आपको सिग्नल मिलता है, तभी आपने खाना है। Second number, nourishing your gut. आप अपने गट का, डाइजेशन सिस्टम का ख्याल रखें, अच्छी चीज़ें खाएं। हम सबको पता है जो जैसे मैदा, चीनी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारे पेट के लिए अच्छी नहीं है, है ना। हैवी बहुत ऐसा फूड है जो हैवी है, जिसमें का, कार्ब्स बहुत ज़्यादा है, शुगर है बहुत, ऐसी चीज़ों से अपने पेट का ध्यान रखिए हमेशा। अच्छी चीज़ नरिशिंग कीजिए, ध्यान रखिए अपने गट का। थर्ड नंबर पर keep your gut in motion. अपने पेट के लिए, गट के लिए बहुत अच्छी हेल्दी एक्सरसाइज होती हैं, उन चीज़ों को कीजिए। दिन में ये नहीं है कि हमने दो तीन घंटे, जिस टाइम भी आपके पास आ, है पाँच दस टाइम है, दिन से दो से तीन बार आप पाँच पाँच दस दस मिनट पेट के लिए अच्छे आसन होते हैं, स्पेशली गट के लिए, पेट के लिए बहुत अच्छे आसन होते हैं, उनको आप फॉलो करें, है ना। देन हम बात करेंगे कि healthy lifestyle, healthy lifestyle का मतलब क्या है कि हमारे गट के लिए, है ना, आ, आ, हमें हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करना पड़ेगा। हेल्दी लाइफस्टाइल क्या आता है कि जैसे सोने का टाइम आपके प्रॉपर क्या है, उठने का टाइम, जो हमने खाना खाना है। कई लोग ऐसे खाना खा, जैसे रात को ग्यारह बारह बजे खाना खाते हैं, उसके बाद सोते हैं, तो लेट उठते हैं, ये लाइफस्टाइल नहीं। आपने जब सोना है उससे दो घंटे पहले आपने खाना खा लेना है, देन आपने आधा घंटा वॉक करनी है, है ना। ये सब चीज़ों का हमें फॉलो करना होगा। पानी हम कैसे पी रहे हैं दिन में, कितना पानी पी रहे हैं, कैसा खाना खा रहे हैं, हमारा लाइफस्टाइल कैसा है, हम अपने खाने में कौन कौन सी डाइट ले रहे हैं, ये सब चीज़ें हमारे, हमें हमारी लाइफस्टाइल में ऐड करनी होगी। अगर हमारा लाइफस्टाइल healthy होगा, टाइम पर सोएँगे, टाइम पर खाएँगे, सब कुछ बिल्कुल, तो हमारा जो गट है वो बिल्कुल healthy रहेगा, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि जो हमारी प्लेट है वो कैसी है, जो हम खाना खा रहे हैं। हमें प्लांट बेस्ड प्रोटीन खाना चाहिए, है ना। उसमें खाने में हमें फाइबर ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए। हमारा जो हम खाना खा रहे हैं, जिन लोगों को पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम है उन्हें बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड करना होगा। अवॉइड का मतलब क्या है कि बहुत सारी जैसे चीनी, नमक, मैदा, दूध, डेयरी प्रोडक्ट, ये सब चीज़ों को उन लोगों को अवॉइड करना होगा। ये अगर आप ये अवॉइड करोगे, इसकी जगह पर आपको जैसे स्टीम फूड होता है, स्टीम फूड कोई भी जैसे आपने है ना सब्जी को स्टीम बॉयल स्टीम करके खा रहे हैं आप, स्प्राउट्स ले रहे हैं, बीच में आप फ्रूट वेजिटेबल्स मिक्स करके सैलड ले सकते हैं दोपहर के टाइम, है ना। ये हमारी गट के लिए बहुत healthy है because उसमें प्रोटीन भी रिच होता है, फाइबर भी बहुत रिच होता है, है ना। कच्ची सब्जियां जब आप अपना खाना खा रहे हो, फ्रूट्स वेजिटेबल्स आप अपनी डाइट में ऐड कीजिए, वो हमारे गट के लिए बहुत healthy है, हमें डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। प्लांट बेस्ड वेजिटेरियन डाइट को प्रेफर करें because vegetarian diet खाने में भी आ, हमारी बॉडी के लिए healthy और डाइजेस्ट भी बहुत अच्छी होती है। तो इसलिए ये सब चीज़ों को हमें फॉलो करना होगा। पानी हम कैसा पी रहे हैं, कई बार ऐसे होता है हम फ्रिज से निकाला बॉटल, गिलास में लिया, एक सिप में सारा गिलास पी लिया, नहीं, कभी भी नहीं। आपको पानी पीने का राइट मेथड पता होना चाहिए, आपने सिप सिप करके पानी पीना है, है ना। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं हमें हमारी लाइफ स्टाइल में ऐड करनी होगी अगर हम चाहते हैं हमारी guthealthy रहे। Then हमें रेनबो कलर की डाइट लेनी होगी, यानी हमारी जो थाली है उसमें सब कलर के फ्रूट्स एंड वेजिटेबल होने चाहिए। जो भी हम खाना खा रहे हैं उसमें सब कलर के फ्रूट्स होने चाहिए। इस तरह से हम कह सकते हैं कि अगर हमने healthy रहना है, हमें सिर्फ ऐसे नहीं है कि कोई एक चीज़ फॉलो कर ली तो उससे हम healthy हो जाएंगे। हमें ओवरऑल हमारी हेल्थ को, हमारे पेट को, स्टमक को, गट को healthy rakhne k liye हमारा लाइफस्टाइल चेंज करना होगा। जो भी मैंने आपको ये सब बताए हैं आपको ये फॉलो करना होगा। साथ गुड न्यूट्रिशन, अच्छा supplement like milk thistle, fibre, amalaki, है ना, ये सब कुछ भी साथ हम यूज़ करते हैं। गुड न्यूट्रिशन लेते हैं, साथ अच्छी डाइट लेते हैं, अपना लाइफस्टाइल चेंज करते हैं। डेफिनेटली टेन फिफ्टीन डेज़ में आपको अप, आपके गट में रिलीफ है ना महसूस होगा। तो अगर आप चाहते हैं इससे रिलेटेड है ना आपका guthealthy रहे तो आपको ये फॉलो करना होगा। आप इससे रिलेटेड कोई और भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं आप हमारे साथ कंसल्ट कर सकते हैं, हम आपको गाइड कर देंगे। I think आप आज का वीडियो आप सबको ज़रूर यूज़फुली रहा होगा। Thank you very much.